चलिए बच्चों, आज हम अपना पार्ट शुरू करते हैं लिंग संग्या शब्द के चिस रूप से हमें यह पता चलता है कि वे शब्द स्री जाती के हैं या पुरुष जाती के उन्हें हम यह कहते हैं पिछले कक्षा में हमने यह जाना कि लिंग को परिवर्तित करने के कुछ धियम होते हैं तो जो भी संग्या शब्द होते हैं पहली बात तो वो सारे के सारे इस्त्री लिंग या पुरुष लिंग में आते हैं इस तरह से हमने यह जाना कि लिंग को दो भागों में बाटा जा सकता है मतलब लिंग के दो भेद होते हैं इस्त्री लिंग और पुरुष ठीक अब लिंग किसे कहते हैं वे शब्द जिनके द्वारा हमें यह ग्यात होता है हमें यह पता चलता है कि वे शब्द इस्त्री जाती के हैं पुरुष जाती के हैं उन्हें हम लिंग कहते हैं फिर जिन शब्दों से हमें यह ग्यात होता है कि वे इस्त्री जाती के हैं तो हम उन्हें इस्त्री लिंग कहते हैं और जिन शब्दों से हमें यह ग्यात होता है कि वे पुरुष जाती के हैं हम उन्हें पुरु लिंग कहत अब हम यह कैसे पता लगाएंगे कि कौन सा शब्द इस्त्री जाती का है और कौन सा शब्द पुरुष जाती का हम उस चैनित मतलब उस दिये गए शब्द का अपने वाग के मेरे प्रयोग करेंगे बाग के प्रयोग के साथ में अगर अंत में क्रिया शब्द रहा आता है चुका आता है या फिर ठका आता है तो वहाँ पर होता है पुरुष परंदु उसकी दूसरी तरह अगर रही है खाएगी सोएगी जाएगी इस तरह के आता है तो वह शब्द रोटा है किस तरह रही है तो हम यह जाना की क्रिया शब्देव के दौरा हम वह शब्द का लिंग पहचान लेते हैं जैसे सबसी रखी है तो सबसी के साथ में क्या क्रिया लगी है हमारी रखी है तो जब बड़ी की मात्रा आ गई तो हमने जाना कि सबसी जो है वो स्त्रीलिंग है अगर